हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 6 मार्च को, ठीक है, आप सभी का 6 मार्च को चित्रकला का पेपर है। ये 2024 का चित्रकला के एक प्रकार का एकदम वायरल पेपर है। तो इस पेपर को आप बोर्ड के एग्ज़ाम में जाने से पहले भी देख लेते हैं तो आपका मैक्सिमम सवाल इसी पेपर में से आने वाला है, ठीक है। तो आप इस पेपर को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत कीजिएगा। आप सभी को इसका चित्र के साथ में कि इसमें जो जितने भी प्रश्न पूछेंगे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में कैसे चित्र बनाना है, आप सभी को चित्र के माध्यम से सभी क्वेश्चन को बताने वाले हैं। यहाँ पे आप चित्र भी देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे पूरा चित्र देख लीजिए, आपको ये पूरा चित्र बताने वाले हैं, ठीक है। तो आपको इसीलिए बोल रहे हैं कि वीडियो की स्किप मत कीजिएगा, पूरा संपूर्ण पेपर आप जरूर देखिएगा, ठीक है। देखिए आपको चित्र, जो चित्रकला का पेपर होगा इसमें जो इसके निर्देश होते हैं, इसको निर्देश को जानना आप सभी के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। यहाँ पे जो पूर्णांक रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहेगा और इसमें जो समय रहेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय रहता है। इसके कुछ यहाँ पे नोट दिए जाते हैं। देखिए इसमें क्या होता है कि पंद्रह मिनट संपूर्ण समय मिलेगा प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए, ठीक है। यहाँ पे उसके कुछ सामान्य निर्देश दिए जाते हैं, इस सामान्य निर्देश को थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। मुख्य पृष्ठ तथा इसमें रखे प्रत्येक उत्तर पत्र के दाहिने कोने पर अपना अनुक्रमांक, देखिए अनुक्रमांक अंकों तथा शब्दों में साफ साफ लिखना रहता है और केंद्र व्यवस्थापक के जो हस्ताक्षर है वो जरूर आप कराइएगा। तो ये मेन पॉइंट यहाँ पे था, आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पे प्रश्न पत्र क, ख और ग तीन खंडों में विभक्त होगा, तीनों खंडों को हल करना आपको अनिवार्य होगा, ठीक है। खंड क में आलेखन कला, प्राविधिक कला के 20 बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, जिनमें से किसी एक 20 बहुविकल्पी प्रश्न को आपको करना रहेगा। उस ओ एम आर सीट पर ध्यान से आपको आंसर भरना रहेगा। ओ एम आर उत्तर पत्र पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे काटना नहीं है, न इरेजर न वाइटनर आदि शब्दों का प्रयोग उसमें करना नहीं है आपको। खंड ख के प्राकृतिक दृश्य चित्र अथवा आलेखन अथवा प्राविधिक कला में से केवल एक ही चित्र आपको करना जरूरी है। और खंड ग जो है स्मृति चित्र के प्रश्न जो है सभी छात्रों को करना अनिवार्य है, ठीक है। तो इसके जितने भी इंपॉर्टेंट निर्देश थे आप सभी को बता दिए। चलिए आपको प्रश्न बताते हैं। देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है खंड का। देखिए जितने भी खंड कीजिएगा, यहाँ पे जितने भी निर्देश दिए रहेंगे पेपर में, उस निर्देश को हल करने से पहले आप एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। इस खंड में आलेखन अथवा प्राविधिक कला के प्रत्येक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न हैं, जिनमें से किसी एक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न के उत्तर आपको देना जरूरी है। सेकंड है, आपके द्वारा जो आलेखन या प्राविधिक कला से जिस भाग का चयन किया गया हो उसके उत्तर ओ एम आर सीट पर आपको देना रहेगा। देखिए फ्रेंड्स, आपको कला में कुछ बेसिक जो गलतियाँ आप करते हैं बोर्ड के एग्जाम में, वो गलतियाँ आपको नहीं करना है। आपसे कौन सी गलती हो सकती है इस पर आप सभी को वीडियो बना दिए हैं कि क्या लेके जाना है। अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप पेपर में जाने से पहले भी उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा कि कौन सी गलती कला में मैक्सिमम छात्र जो होते हैं कला में वो गलती करते हैं, जो गलतियां छात्र करते हैं वही गलती आपको बताए हैं, ठीक है। तो उस वीडियो का आप ज़रूर देख लीजिएगा। अब देखिए आपके सामने आलेखन कला के पहले 20 बहुविकल्पी प्रश्न बताएंगे, फिर प्राविधिक कला के 20 बहुविकल्पी प्रश्न बताएंगे। आलेखन कला और प्राविधिक कला में से जो प्रश्न आपको आ रहा है उसका आंसर आपको ओ एम आर सीट पर देना रहेगा। देखिए यहाँ पे ए है, चलिए इसके सीधे सवाल को करते हैं ना। ये निर्देश के बारे में आप सभी को बता दिए हैं तो आपको बार बार बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधे आपको प्रश्न बताते हैं। ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं? तो आप सभी को ये प्रश्न यदि पहले वाला वीडियो देखे होंगे तो आप सभी को ये प्रश्न का आंसर पता होगा कि ओस्टवाल्ड में टोटल 8 रंग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आपका अगला प्रश्न है कि कौन सा गर्म रंग होता है? तो आप सभी को गर्म रंग और ठंडा रंग बार बार बताए हैं। तो गर्म रंग जो होता है आपका लाल होता है, इसे याद रखिएगा। इसके साथ में आप ठंडा रंग भी याद रखिएगा, ठंडा रंग जो होता है आपका हरा होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से द्वितीय रंग कौन सा है? देखिए द्वितीय रंग जो होता है आपका नारंगी होता है, यानी कि दो रंगों को मिलाने से जो नया रंग बनता है वह द्वितीय रंग कहलाता है। द्वितीय रंगों की संख्या टोटल 3 होता है। यहाँ पे लाल, पीला और नीला ये जो होता है प्राथमिक रंग होते हैं, और प्राथमिक रंगों की संख्या भी आपका कितना होता है, 3 ही होता है, ठीक है। देखिए आपका अगला नंबर का जो सवाल है कि प्राथमिक रंग कितने होते हैं, तभी बताएं प्राथमिक रंगों की संख्या टोटल 3 होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए पांचवा नंबर का, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो आप सभी को कई बार ये प्रश्न बता चुके हैं कि इंद्रधनुष में जो होते हैं टोटल 7 रंग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसके अलावा आप ओस्टवाल्ड में याद रखिएगा कि ओस्टवाल्ड में टोटल 8 रंग होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए छठा नंबर का कि निम्न में से कौन से तटस्थ रंग कहलाते हैं? तो तटस्थ रंग जो होते हैं आपका काला और सफ़ेद जो होता है तटस्थ रंग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके साथ में याद रखिएगा कि तटस्थ रंगों की संख्या कितनी होती है? तो तटस्थ रंगों की संख्या होता है टोटल 2, जो कि आपका सफ़ेद और काला ही होता है। अगला प्रश्न देखिए सातवां नंबर का, निम्न में से ठंडा रंग कौन सा होता है? तो आप सभी को अभी बताएंगे ठंडा रंग कौन सा होता है, तो हरा होता है। हरा रंग क्या होता है आपका, एक ठंडा रंग के अंतर्गत आता है। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न आपका है, ठीक है, कि कौन से रंगों का माध्यम सबसे अधिक पारदर्शी होता है। देखिए फ्रेंड्स, कितने लोगों का कमेंट था कि आपका पारदर्शी माध्यम जो होता है आपका आयल होता है। आपकी बात सही है। देखिए आप सभी को यहीं पे क्लियर कर देते हैं, गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको पारदर्शी माध्यम में जल रंग भी मिलेगा और आयल रंग भी मिलेगा। यानी कि आयल कलर जो होता है पारदर्शी होता है और जल रंग भी होता है। लेकिन हमने बहुत आप लोगों को सर्च किया कि जैसे किताब में भी पढ़े हैं, किताब में भी आपका क्या दिया है कि सबसे अधिक पारदर्शी जो माध्यम है आपका जल रंग को ही दिया है, तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन इसका सही होगा। आपको इन दोनों में से जो मारना होगा मार मारिएगा, आपको दोनों ही आपका क्या होता है कि पारदर्शी होता है। लेकिन इसमें आयल और जल में देखा जाए तो सबसे अधिक जो आपके बुक में दिया है, बुक के अकॉर्डिंग आपको बता रहे हैं जल रंग है। लेकिन आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको गूगल पे आयल मिलेगा। तो आपको दोनों प्रश्नों को यहाँ पे क्लियर कर दे रहे हैं, जो आपको लगाना होगा अपने अकॉर्डिंग लगा लीजिएगा। गूगल के हिसाब से आयल है और जो बुक है मेरे पास उस बुक के अकॉर्डिंग आपका जल रंग दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों प्रश्नों का आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया, इसलिए कि बहुत ज़्यादा इस पर इस क्वेश्चन पर कमेंट आया था कि सर आप गलत बता रहे हैं, गलत बता रहे हैं। तो अब गूगल पे हमने सर्च किया तो आयल रंग दिया था और बुक में जो हम देखे तो वहाँ पे जल रंग दिया था, वाटर कलर, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी को दोनों प्रश्नों के बारे में बता दिए, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न आपका है कि किस नंबर की पेंसिल से लाइन डार्क खींची जाती है। देखिए डार्क जो खींचा जाता है यहाँ पे आप क्लियर अपने कंसेप्ट को क्लियर कीजिएगा। देखिए बी मतलब होता है ब्लैक, और बी से याद रखिएगा कि जितना बी की संख्या अधिक होगा उससे उतना ही डार्क खींचा जाता है लाइन। यानी कि यहाँ पे संख्या जितने, जैसे टू बी और फोर बी में पूछेंगे कि सबसे डार्क खींचे किससे लाइन खींचा जाएगा, तो आप फोर बी से बताइएगा, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन देखिए, ऑप्शन के अकॉर्डिंग बी देखेंगे तो यहाँ पर टू बी सिर्फ एक ही दिया है, तो यहाँ पर तो सही जवाब डी होगा। लेकिन आपका ऑप्शन में फोर बी रहता या फाइव बी रहता तो फाइव बी रहता तो आपका क्या होता है, फाइव बी मतलब होता है। यानी कि बी की संख्या जितने अधिक होगा उससे उतने ही अधिक गहरी रेखा खींची जाती है। इस बस कंसेप्ट को आप क्लियर रखिएगा। दसवां नंबर, लाल में नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनता है, ये आपको बताना है, ठीक है। ऐसे प्रश्नों का आप जरूर याद रखिएगा कि लाल में यदि आप नीला रंग मिलाते हैं तो आपका बैगनी रंग बनता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए ग्यारह नंबर का, पीला में यदि नीला रंग मिलाते हैं, यदि पीला और नीला आपस में मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनेगा, तो वो बनता है आपका हरा रंग। और हरा रंग कौन सा रंग है, तो हरा रंग द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है। तो पीला और नीला रंग मिलाने से आपका हरा रंग बनता है, ठीक है। इस प्रश्न को भी आप क्लियर रखिएगा अपना। अगला देखिए बारह नंबर का कि तटस्थ रंग कितने होते हैं, तभी आप सभी को बता चुके हैं तटस्थ रंगों की संख्या टोटल दो होता है, जिसमें काला और सफ़ेद आता है, ठीक है। इस प्रश्न को आप जरूर याद रखिएगा।
देखिए तेरह नंबर का कि किस नंबर के ब्रश की बारीक लाइन बनाई जाती है। तो देखिए जो संख्या जितनी ही कम होगी, जिस ब्रश की संख्या जितनी ही कम होगी उससे उतना ही बारीक लाइन खींचा जाता है। जैसे इसमें छः चार जीरो दो में देखेंगे जीरो सबसे छोटी है, तो जीरो जीरो जो होगा आपका जीरो ब्रश होगा उससे सबसे बारीक लाइन खींचा जाएगा। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए चौदह नंबर का, बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाया जाता है। तो यहाँ पे याद रखिएगा बिना ब्रश यानी ब्रश का प्रयोग नहीं करना, यानी बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाए लगा सकते हैं, तो वो होता है पेस्टल कलर। पेस्टल कलर को आप कागज़ के माध्यम से भी आप रंग लगा सकते हैं। तो बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाया जा सकता है, तो वो होता है पेस्टल कलर। अगला देखिए पंद्रह नंबर का, द्वितीय रंग कितने होते हैं, तो द्वितीय रंगों की संख्या होता है तीन। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, बी वाला ऑप्शन। अगला देखिए सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है, तो सफ़ेद का विरोधी रंग होता है आपका काला। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सत्रह नंबर का देखिए कि कला शब्द किस भाषा का है, तो कला सब संस्कृति भाषा का है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अट्ठारह देखिए निम्न में से कौन सा प्राथमिक रंग है, तो प्राथमिक रंग के अंतर्गत जो रंग आता है आपका आएगा लाल हो जाएगा, जबकि यहाँ पे हरा हुआ, नारंगी हुआ और बैगनी हुआ, ये द्वितीय रंग आपके होते हैं। जबकि आपका जो प्राथमिक रंग होता है पा नीला, देखिए पा मतलब पीला याद रखिएगा, नी से नीला और ला से लाल, तो ये पा नीला से याद रखते हैं प्राथमिक रंगों की संख्या। प्राथमिक रंगों की संख्या टोटल कितने होते हैं, तो तीन होते हैं, याद रखिएगा। उन्नीस नंबर का देखिए किस नंबर की पेंसिल से खींची गई लाइन सबसे हल्की होती है। देखिए आपकी संख्या एच, एच मतलब होता है हार्ड, हार्ड एच से जो एच पेंसिल जिसके साथ में होगा वो उससे सबसे हल्की रेखाएं खींची जाती है। इसमें इसकी संख्या जितनी ही अधिक होगी उससे उतना ही हल्का रेखा खींचा जा सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन में देखें, जैसे आपको बता देते हैं कि टू एच और फोर एच में पूछेंगे किससे हल्की रेखा हम खींच सकते हैं, तो फोर एच से। यहाँ पे जितनी संख्या अधिक होगी उससे उतना ही हल्की रेखाएँ खींची जा सकती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखेंगे तो इस प्रश्न का सही जवाब ए होगा। सिर्फ टू एच दिया है, इसके अलावा अब तो कोई दिया नहीं है, तो टू एच हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए बीस नंबर का, लाल में हरा रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है। तो देखिए लाल में जब हरा रंग मिलाएंगे तो आपका पीला रंग बनता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको प्राविधिक कला के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता देते हैं, जिसको प्राविधिक कला का बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन करना होगा तो प्राविधिक कला को आप टिक मारिएगा ओ एम आर सीट पे, ठीक है। इस गलती को मत कीजिएगा। देखिए आपसे चित्रकला में बहुत सी गलतियाँ, छोटी-छोटी गलतियाँ होती हैं जिससे आपका कॉपी चेक नहीं होता है। तो कौन सी गलतियाँ आप करते हैं बोर्ड के एग्जाम में, अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो जाके प्लेलिस्ट से उस वीडियो को आप जरूर देख लीजिए, ठीक है।
अब देखिए आपके सामने पहला नंबर का है कि वृत्त का आकार कैसा होता है। तो वृत्त का आकार देखिए, यह है आपका वृत्त, जबकि यह है त्रिभुज, ये है वर्ग, ये है आपका, देखिए ये भी आपका उल्टा में त्रिभुज ही बनाया गया है, ठीक है। देखिए दूसरा नंबर का, निम्न में से कौन सा आकार त्रिभुज के आकार का है? तो ये होता है आपका त्रिभुज, ठीक है, इसमें तो ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है। तीसरा नंबर देखिए, संपूर्ण कोण क्या होता है? तो संपूर्ण कोण जो होता है आपका 360 अंश को होता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। संपूर्ण कोण का मतलब होता है जैसे आप एक बिंदु पर रखे एक चक्कर लगाते हैं तो यहाँ पे 360 अंश का कोण बनता है, इसे ही बोलते हैं संपूर्ण कोण, ठीक है। अगला देख लीजिए चौथा नंबर का, निम्न में से कौन सा आकार आयत है? तो ये है आपका सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये आकार क्या है आपका आयत, जबकि ये एक वर्ग है, ये वृत्त है और ये एक त्रिभुज है। अगला देखिए पांचवा नंबर का, वर्ग के प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? तो वर्ग का जो प्रत्येक कोण होता है आपका नब्बे अंश का होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, वर्ग की चारों भुजाओं की नाप क्या होती है? तो वर्ग की जो चारों भुजाएं होती है आपस में बराबर होती है, ये सभी को पता होगा। तो चारों भुजाएं बराबर होती है, तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए सातवां नंबर का, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो ये तो आप सभी को पता है कि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अगला देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आठवां नंबर का कि एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं? तो एक मीटर में होता है दस डेसीमीटर। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नौ नंबर का देखिए कि 180 अंश के कोण को क्या कहा जाता है? तो 180 अंश का जो कोण होता है उसे एक सरल रेखा कोण कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। कौन से नंबर की पेंसिल से खींची गई रेखाएँ हल्की होती है? तो अभी आप सभी को बताएँ कि जिसकी संख्या एच में जितनी अधिक होगी उससे उतना ही हल्की रेखा खींच सकते हैं। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। रेखा किसे कहते हैं? तो दो बिंदु जैसे रहता है तो दो बिंदु के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? रेखा कहते हैं। तो देखिए यहाँ पे दो बिंदु के बीच की दूरी क्या कहलाती है? रेखा। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अगला देखिए, यदि एक अर्धवृत्त में एक कोण यदि नब्बे अंश का हो तो दूसरा कोण कितने अंश का होगा? देखिए एक अर्धवृत्त जो होता है उसमें कितने अंश का कोण टोटल बनता है? 180 अंश। उसमें से एक कोण नब्बे अंश है तो दूसरा कोण क्या होगा? तो 180 अंश में से नब्बे घटा दीजिए, कितना आएगा? नब्बे। दूसरा कोण भी क्या होगा आपका? नब्बे अंश का होगा। सिंपल सा सवाल, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए तेरह नंबर का कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? तो जो समबाहु त्रिभुज होता है उसका प्रत्येक कोण आपका साठ अंश को होता है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक भुजा आपस में बराबर होता है और प्रत्येक कोण साठ साठ अंश का होता है। इस चीज को ध्यान में रखिएगा।
अगला देखिए चौदह नंबर का कि किस नंबर की पेंसिल से खींची गई रेखा डार्क होती है, तो ये तो अभी आपको समझाया, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए पंद्रह नंबर के क्वेश्चन को ध्यान दीजिएगा, अगर साठ अंश के कोण में एक कोण यदि तीस अंश दिया है तो दूसरा कोण कितना होगा, तभी समझाए। देखिए एक कोण साठ अंश है, मतलब पूरा कोण साठ है, उसमें से एक कोण तीस दिया है तो इसमें से साठ में से तीस घटा लीजिए, कितना होगा तीस अंश, और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है आपका। दो समांतर रेखा किसे कहते हैं? समांतर रेखा जैसे ये दो समांतर रेखाएं हैं तो दो समांतर रेखा के बीच की दूरी बराबर होता है और एक दूसरे के कहीं प्रतिच्छेद नहीं करता है। दो सीधी रेखाएं आपस में ना मिले तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ऑप्शन और पढ़ सकते हैं कि दो सीधी रेखाएं आपस में मिलती है, ये तो गलत है। सीधी रेखा होती है, मान लीजिए सही है, सीधी रेखा तो होती है, लेकिन दो सीधी रेखाएं आपस में ना मिले, ठीक है, टेढ़ी मेढ़ी रेखा होती है, ये ऑप्शन तो इस, इसी तरह नहीं होगा। अगला प्रश्न देखिए सत्रह नंबर का कि एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो एक डेसीमीटर में दस सेंटीमीटर होते हैं, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला अट्ठारह नंबर का देखिए, समकोण कितने अंश का होता है, तो समकोण आपका नब्बे अंश का होता है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उन्नीस नंबर का देखिए, यदि एक वृत्त में एक कोण 120 अंश का है तो दूसरा कोण कितना होगा, तो देखिए एक वृत्त है, वृत्त में जब एक चक्कर लगाएंगे तो कितने अंश का टोटल बनता है 360, उसमें से एक कोण दिया 120, तो 360 में से 120 घटा लीजिए, देखिए जीरो होगा, चार होगा, दो, यानी कि कितने अंश का कोण बनेगा टोटल 240 अंश का। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए कितना सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ठीक है। मापनी में पहले बाएं भाग पर लिखा जाता है, जैसे आपका ए स्केल होता है तो इसके सबसे पहले बाएं भाग पर क्या होता है, जीरो होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। फ्रेंड्स देखिए आपको यहाँ पे पहला देता है प्राथमिक कलर और द्वितीय कलर, यानी कि प्राथमिक रंग कौन सा है, द्वितीय रंग कौन सा है। यहाँ पे पहले बता देते हैं कि प्राथमिक रंगों की संख्या आपका टोटल तीन है और द्वितीय रंगों की संख्या भी आपका टोटल कितने हैं, तीन है। आप पहले प्रश्न को यही याद कर लीजिए, प्राथमिक रंगों की संख्या तीन, द्वितीय रंगों की संख्या तीन होता है। देखिए इधर जितने भी रंग लिखे गए सभी प्राथमिक रंग है। प्राथमिक रंग के अंतर्गत लाल, पीला और नीला, सिर्फ तीन ही रंग आपके प्राथमिक रंग के अंतर्गत आते हैं, जबकि यहाँ द्वितीय रंग के अंतर्गत ऑरेंज, पर्पल और ग्रीन, यानी कि तीन रंग आते हैं, ठीक है, यानी कि नारंगी, बैगनी और हरा, ये तीनों रंग क्या है, द्वितीय रंग के अंतर्गत आते हैं। इसके साथ में आपको क्या याद रखना है, आप याद रखिए कि लाल को यदि पीला रंग में मिला दिया जाए तो आपको बनता है नारंगी रंग, यानी कि ऑरेंज रंग बनता है, तो इसे आप याद रखिएगा, ठीक है।
फिर इसके बाद लाल में नीला रंग मिला दिया जाए तो आपका बैगनी रंग बनेगा। देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास स्केच इस कलर का नहीं था, इसीलिए बस यहाँ पे लिखे हैं। आप रंग पे मत जाइएगा कि यहाँ पे बैगनी नहीं है, ये कलर है, लगिएगा कमेंट करने, तो ऐसा मत कीजिएगा आप लोग। बस आप लोग यहाँ पे समझिए, ठीक है। यानी कि लाल में यदि नीला रंग मिला देंगे आप तो कौन सा बनेगा आपका, बैगनी रंग बन जाएगा, जिसे इंग्लिश में पर्पल भी कहते हैं। देखिए पीला रंग में यदि नीला रंग मिला दें तो पीला में नीला रंग मिलाएंगे तो ग्रीन रंग बनेगा। इन सभी पॉइंटों को एक जगह लिख के एक बार याद कर लीजिए, ठीक है। आपको पेपर में यही देखने के लिए मिलेगा। इसके अलावा कुछ और रंग बता देते हैं आपको। जैसे आप यदि लाल में हरा मिलाते हैं तो लाल में यदि हरा मिलाएंगे तो आपका पीला रंग मिलेगा, ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम बहुत पूछता है। और लाल रंग में यदि नीला रंग मिलाते हैं तो मैजेंटा मिलता है। इसके अलावा नीला में यदि हरा हरा कलर मिलाते हैं तो आपका श्यान रंग मिलता है, ठीक है। तो ये कलर भी आप साथ में एक जगह बस लिख लीजिए, एक बार लिखने से आपको याद हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए पीला, मैजेंटा और श्यान, इन तीनों रंगों का आपस में मिलाएंगे तो आपका बनता है सफ़ेद रंग, ठीक है। तो ये जितने भी आपको लाइन बताए, इन जितने भी एक कलर बताए, इनको एक जगह आप लिख लीजिए, जरूर लिखिए, ठीक है। अब चलिए आपको सभी क्वेश्चन करा देते हैं। बस आप क्वेश्चन को बस एक बार सरसरी निगाहों से देखते चले जाइए, आपको सभी प्रश्न का आंसर याद हो जाएगा। और आपके सामने जब बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न सामने आएगा तो तुरंत आप उसका आंसर लगा लेंगे। देखिए आपके सामने जो पहला नंबर का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा रंग उदासीन है, तो सीधे देखिए आपका उदासीन रंग के अंतर्गत आता है काला रंग। तो काला रंग क्या हो जाएगा आपका, एक उदासीन रंग हो जाएगा। यहाँ पे पीला, लाल और नीला, ये सभी क्या है, प्राथमिक रंग होते हैं, ठीक है। अगला देखिए, काले रंग में कौन सा रंग मिलाने पर टिंट रंग का निर्माण होता है, तो वो होता है सफ़ेद रंग। तो आप याद रखिएगा काला का विरोधी सफ़ेद होता है, सफ़ेद का विरोधी काला होता है। काला रंग में यदि सफ़ेद रंग मिलाते हैं तो आपका टिंट रंग मिलता है, ठीक है। अगला देख लीजिए प्रश्न, काले रंग का विरोधी क्या होता है, तो काले का अभी बताएं सफ़ेद होता है, ये हो जाएगा डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा लाल, पीला और नीला ये प्राथमिक रंग के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। सभी प्रश्नों को आप देखते रहिए फ्रेंड्स, ठीक है। आपको बस मुश्किल से 20 मिनट में सभी क्वेश्चन करा देंगे, सभी क्वेश्चन को आप एक बार देख लीजिए। लेकिन नीला में यदि पीला रंग मिलाते हैं तभी आपको बताएं, इसीलिए बताएं कि उसको लिख लीजिए कि नीला में यदि पीला रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनेगा, तो आपका हरा रंग बनेगा। तो उसको आप लिखेंगे ना तो ये सभी प्रश्न आपको याद हो जाएगा। देखिए 2023 के दो सेट में पूछा, ई आर ई डब्ल्यू में पूछा है, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न है, रंग के कितने गुण होते हैं, तो रंग के आप याद रखिएगा कि रंग के टोटल तीन गुण होते हैं। इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आप याद रखिएगा, इनमें से कौन सा खनिज रंग होता है, मतलब खनिज रंग नहीं है। तो देखिए यहाँ पे जो होता है आपका एक्रिलिक रंग जो होता है ये खनिज रंग नहीं कहलाता है, तो इसे याद रखिएगा जो एक्रिलिक रंग है ये खनिज रंग नहीं है।
अगला प्रश्न देखिए, गर्म या उष्ण रंग कितने होते हैं? तो यहाँ पे पहले आपको बता देते हैं, गर्म रंग जो होता है इसके अंतर्गत लाल रंग आता है, ये गर्म रंग के अंतर्गत आता है। और गर्म रंगों की संख्या कितना है? तो टोटल चार है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि प्राथमिक रंग कितने होते हैं? तो आपको सबसे पहले ही बताएं कि प्राथमिक रंगों की संख्या टोटल तीन है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके अलावा देखिए, नारंगी रंग किन दो रंगों के मिश्रण से बनता है? तो अभी आपको इसीलिए पहले लिखवाया तो उसको एक जगह लिख लीजिए और उसे याद कर लीजिए। हंड्रेड परसेंटेज का गारंटी देते हैं कि जो आपको लिख के बताएं उसमें से हंड्रेड परसेंटेज कल के बोर्ड के एग्जाम में आपको दो तीन प्रश्न जरूर देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, नारंगी रंग यदि आपको प्राप्त करना है तो आपको लाल और पीला रंग आपस में मिलाना पड़ेगा। तो देखिए, लाल और पीला रंग आपस में मिलाएंगे तो आपको नारंगी रंग मिलता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए आप कि हरे रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है? तो हरे का विरोधी रंग जो होता है आपका लाल होता है, तो इसे भी साथ में याद रखिएगा। और काला जो होता है सफ़ेद का विरोधी रंग होता है, हरा का विरोधी रंग लाल होता है, ठीक है। इस प्रश्न को जरूर याद रखिए आप। अगला प्रश्न देखिए ग्यारह नंबर का, निम्न निम्नलिखित में से प्राथमिक रंग है। तो प्राथमिक रंगों को याद करने का आपको ट्रिक बार बार बता रहे हैं कि आप पा नी ला, पा नी ला पढ़ेंगे बार बार तो याद हो जाएगा। पा से पीला याद रखिए, नी से नीला और ला से लाल, कभी नहीं भूलेगा जिंदगी में। तो देखिए यहाँ पे सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, लाल नीला पीला। अगला देखिए कि ओस्टवाल्ड चक्र में कुल कित ओस्टवाल्ड चक्र के अनुसार समुद्री हरा रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है? तभी आप हरा का विरोधी रंग आप देखें, हरा का विरोधी रंग लाल होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए कि ओस्टवाल्ड चक्र के अनुसार मुख्य रंग कितने होते हैं? तो देखिए मुख्य रंगों की संख्या केवल पूछे तो आप तीन बताइएगा, लेकिन ओस्टवाल्ड चक्र के अनुसार मुख्य रंगों की संख्या पूछेगा तो चार बताइएगा। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए चौदह नंबर का कि नारंगी के समीपस्थ कौन सा रंग है? यानी कि नारंगी जो होता है उसके समीपस्थ देखा जाए तो कौन सा रंग होता है? तो पीला होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न चौदह नंबर का कि बैगनी रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है? तो बैगनी का जो विरोधी होता है हल्का हरा कहिएगा या धानी कहिएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। ये जितने भी प्रश्न बता रहे हैं एक बार बस देख लीजिए, ठीक है। आदर्श रंग कितने होते हैं? तो आदर्श रंगों की संख्या टोटल छः है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चित्रकला के कितने अंग माने जाते हैं? तो चित्रकला के टोटल छह अंग माने जाते हैं। तो इसको भी आप साथ में याद रखिए। आपको 130 प्रश्न कराने वाले हैं, मुश्किल से आप 20 से 25 मिनट में तीस सौ एक सौ तीस प्रश्न आप एक बार सरसरी निगाह से देख सकते हैं। और जितना 130 प्रश्न करा रहे हैं इसी में से आपके क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है।
अब देखिए अगला कि कला शब्द किस भाषा का है, तो कला शब्द आपका संस्कृति भाषा का है। देखिए आपके बोर्ड के एग्जाम में कितना पूछा गया है, तो ये बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कि हरा रंग किन रंगों के मिश्रण से बनता है, तो आपको पहले ही बताया था कि हरा रंग जो होता है नीला और पीला को आपस में मिलाने से हरा रंग बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जो स्टार्टिंग में आपको बताएं उसको एक जगह लिख लीजिए, सभी प्रश्नों का आंसर आप आसानी से निकाल सकते हैं। सफ़ेद रंग का विरोधी रंग, तो सफ़ेद का विरोधी रंग काला होता है। देख लीजिए कितना ये पेपर में आपके पूछा है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप कि पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है, तो पीले का विरोधी रंग आपका नीला होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपसे ये प्रश्न बार बार पूछ रहा है कि नीला का विरोधी रंग क्या होता है, तो पीला होता है, और पीला का विरोधी रंग क्या होता है, तो नीला होता है। इसको जरूर याद रखिए आप, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न 22 नंबर का कि गुलाबी रंग किन दो रंगों के मिश्रण से बनता है, तो लाल और सफ़ेद मिलाते हैं आपस में तो गुलाबी रंग बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि लाल और सफ़ेद को आपस में मिलाने से गुलाबी रंग का निर्माण होता है। अगला देख लीजिए, बैंगनी रंग किन रंगों के मिश्रण से बनता है, तो बैंगनी रंग जो होता है अभी स्टार्टिंग में लिखवाया था ना, तो बैंगनी रंग जो होता है लाल और नीला से मिलकर बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि लाल और नीला को जब आपस में मिलाएंगे तो आपका बैंगनी रंग बनता है। अगला देख लीजिए, लाल रंग का विरोधी रंग कौन सा है, तो लाल का विरोधी रंग आप याद रखिएगा हरा होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि लाल का विरोधी हरा या हरा के विरोधी लाल होता है, इस याद रखिएगा प्रश्न को, ठीक है। अगला देखिए, किस नंबर की पेंसिल हल्की रेखाएं खींचती है, ये देख लीजिए आपके पेपर में बहुत पूछा गया है। तो आप एक चीज़ कंसेप्ट में याद रखिए कि देखिए किस पेंसिल से बनी गई रेखाएं हल्की होती है, तो ये होता है आपका बी वाला टू एच से। ये प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं। अगला प्रश्न देखिए, ज्यामिति आलेखन का निर्माण होता है, तो ज्यामिति आलेखन का जो निर्माण होगा ज्यामिति तत्वों से होगा। प्रश्न को याद रखेंगे, ज्यामिति आलेखन कहेगा तो ज्यामिति तत्व बताइएगा, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, आलेखन का गुण होता है, तो आलेखन का क्या गुण होता है, तो सौंदर्य होता है। मतलब आलेखन ऐसा बनाना चाहिए कि वो सौंदर्य हो, देखने में सुंदर हो, ठीक है, इसका मतलब सौंदर्य उसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप 28 नंबर का कि सूक्ष्म आलेखन कहलाता है, यानी सूक्ष्म आलेखन को क्या कहते हैं, तो सूक्ष्म आलेखन देखिए अलंकारिक आलेखन, प्राकृतिक आलेखन और ज्यामितीय आलेखन को ही क्या कहते हैं, सूक्ष्म आलेखन कहते हैं। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तीनों का एक मिश्रण होता है। सूक्ष्म आलेखन क्या होता है, अलंकारिक आलेखन, प्राकृतिक आलेखन और ज्यामितीय आलेखन, तीनों का मिश्रण होता है।
अगला देखिए, आलेखन में इकाइयों की पुनरावृत्ति होती है। तो जब आलेखन में इकाइयों की जो पुनरावृत्ति होते है तो उसे क्या कहते हैं? ट्रेसिंग पेपर द्वारा उसको हल करते हैं। तो आलेखन में इकाइयों की पुनरावृत्ति कैसे करते हैं? ट्रेसिंग पेपर के द्वारा करते हैं। तो इसका सही जवाब ये सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, आलेखन में कौन सा रंग उपयुक्त होता है? आलेखन में जो सबसे ज़्यादा उपयुक्त रंग है ये अपारदर्शी रंग होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि आलेखन में कौन सा रंग उपयुक्त होता है, तो बी वाला ऑप्शन आपका सही है। अगला देखिए इकतीस नंबर का कि ज्यामिति आलेखन में प्रयोग होता है। तो ज्यामिति जो आलेखन होता है उसमें कौन सा रंग प्रयोग करते हैं? तो उसमें होता है श्वेत श्याम रंग। कौन सा रंग? श्वेत श्याम रंगों का प्रयोग किया जाता है। तो ज्यामिति आलेखन में श्वेत श्याम रंग का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है, और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कर दीजिए। अगला देखिए, ठंडा रंग कौन सा है? तो आप सभी को बार बार बताएंगे, ठंडा रंग कहे तो आपसे हरा या इसके अलावा नीला होता है, दो रंग आपका होता है ठंडा रंग के अंतर्गत। तो ठंडा रंग कौन सा है या उसे ही ठंडा रंग को ही क्या कहते हैं? शीत रंग कहते हैं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? आपका डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि ठंडा रंग कौन सा है, तो आपका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न, बादामी गुफा कहाँ पाई जाती है? तो जो बादामी गुफा होती है आपका औरंगाबाद में पाई जाती है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि बादामी गुफा कहाँ पे है, तो औरंगाबाद में है। अगला देखिए प्रश्न चौंतीस नंबर का, उस भूतपूर्व प्रधानमंत्री का नाम बताइए जो चित्रकार भी थे, तो वे थे वो आपका वीपी सिंह। तो इसको याद रखिएगा कि जो भूतपूर्व प्रधानमंत्री थे वो आपके जो चित्रकार थे वे थे आपके वीपी सिंह, इसको याद रखिएगा। अगला देखिए, चित्रकला किस श्रेणी में आता है? तो चित्रकला जो होता है दृश्य में आता है। मतलब आप देख सकते हैं, सीधी सी बात है कि क्या श्रव्य सुनने से संबंधित तो है नहीं, दृश्य श्रव्य यानी सुनने और देखने से संबंधित ऐसा नहीं है, सिर्फ केवल व केवल दृश्य से संबंधित होता है। अगला देखिए आपका अगला प्रश्न जो है, बोधिसत्व वज्र प्राणी चित्रण किस शैली के अंतर्गत आता है? तो ये होता है आपका अजंता के अंतर्गत। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, वाटमैन पेपर का प्रयोग किस माध्यम में होता है? तो देखिए वाटमैन पेपर का प्रयोग जो होता है जल माध्यम में होता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, चित्र में गहरा रंग विशेषकर क्या दर्शाने के लिए होता है? तो घनत्व को दिखाने के लिए होता है। तो चित्र में जो गहरा रंग होता है विशेषकर क्या दिखाता है? तो घनत्व को दिखाता है। अगला देखिए उनतालीस नंबर का कि बैगनी रंग बनाने के लिए अल्ट्रामैरीन ब्लू में कौन सा रंग मिलाया जाता है? तो उसमें क्या मिलाया जाता है? तो ये मिलाया जाता है क्रिम्सन। क्या मिलाया जाता है? क्रिम्सन। अगला देखिए प्रश्न आप, तैल चित्रण में किस तेल का प्रयोग किया जाता है? तो जो तैल चित्रण होता है ना, उसमें तेल कौन सा प्रयोग करेंगे? तो तारपीन याद रखिएगा। क्या करना है आपको? तारपीन तेल का प्रयोग किया जाता है। अगला देख लीजिए, पेस्टल रंगों को चित्र भरने का क्रम क्या है? तो पेस्टल जो रंग को चित्र भरने का जो क्रम होता है वो होता है पहले पृष्ठभूमि भरा जाता है, फिर अग्रभूमि भरा जाता है, फिर मुख्य चित्र को भरा जाता है। देखिए जैसे इस पे चित्र बनाए हैं आप, तो चित्र जैसे मान लीजिए इसमें आप चित्र को ही बनाए तो पहले आपकी इसके पृष्ठभूमि जो होगा इसको भरेंगे, फिर अपना आगे वाले सभी बिंदुओं को जो आपका रहेगा, जो चित्र के अगल बगल की जो भूमि रहेगा उसको भरेंगे। तो मुख्य चित्र जो चित्र आप मेन बनाए रहेंगे उसको भरना पड़ता है, ठीक है। तो इसका मतलब होता है पहले पृष्ठ को भरेंगे, इसके पृष्ठ को, फिर अग्र वाले भाग को, फिर मुख्य चित्र को भरा जाता है। अगला देखिए बयालीस नंबर का कि पेस्टल रंगों का प्रयोग करते समय पहले भरते हैं, क्या भरते हैं? तो पहले हल्का हल्का रंग भरते हैं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जैसे पेस्टल कलर कलर है उसको भरना है तो पहले सबसे पहले हल्का कलर भरेंगे, ठीक है। ये नहीं कि एकदम गाढ़ा भर देंगे उसी पे उसको एकदम चफना दीजिएगा, ऐसा नहीं, हल्का कलर भरा जाता है। अगला प्रश्न देखिए तिरालीस नंबर का, ठीक है। देखिए तिरालीस नंबर, नेत्र तल से ऊपर का भाग कहलाता है। तो नेत्र तल जो होता है उसके ऊपर का भाग कहलाता है पृष्ठभूमि कहलाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला देखिए, आकाश, बादल, पक्षी आदि बनाए जाते हैं तो पृष्ठभूमि के द्वारा बनाए जाते हैं। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, नेत्र तल से नीचे का भाग कहलाता है तो अग्रभूमि कहलाता है। नेत्र तल से नीचे का भाग अग्रतल क्या कहलाता है? अग्रतल। देखिए फ्रेंड्स, बस इन सवालों को जो को आ, जिस प्रश्नों को आपको बता रहे हैं, बस इसको एक बार मोबाइल सामने रख के इन प्रश्नों को सिर्फ एक बार देख लीजिए। ये प्रश्न आपके कल के पेपर में आता है तो एकदम सेम टू सेम तुरंत आप ऑप्शन लगा देंगे। इन प्रश्नों को देखे रहेंगे तो कल के पेपर में सिर्फ आपको ऑप्शन लगाना रहेगा। अगला प्रश्न देखिए, जल रंग होता है तो जल रंग कैसा है? पारदर्शी रंग होता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि जल रंग को ही वाटर कलर कहते हैं इंग्लिश में। तो जल रंग कैसा होता है? पारदर्शी रंग होता है। पोस्टलर कलर क्या है? तो पोस्टलर कलर जो होता है, देखिए इसको याद रखिएगा, पोस्टलर कलर जो होता है एक अपारदर्शी रंग होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि जल रंग एक पारदर्शी रंग है, पोस्टलर कलर जो होता है अपारदर्शी रंग होता है। सामान्य स्थिति में आकाश का रंग ऊपर की ओर रहता है, कैसा रहता है आपका? तो गहरा नीला रहता है। कैसा? हल्का नीला मत लगाइएगा, गहरा नीला रहता है ना। कि सामान्य स्थिति में आकाश का रंग आपका जो रहता है गहरा नीला रहता है। अगला प्रश्न देखिए, निकट स्थित पेड़ों में कौन सा रंग प्रमुखता भरा जाता है या भरा जाता है? तो कौन सा सैप ग्रीन होता है। कौन सा रंग? सैप ग्रीन कलर भरा जाता है। तो सिर्फ एक बार प्रश्नों को देख लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है, एक बार प्रश्नों को देखे रहेंगे आप आंसर बोर्ड के एग्जाम में लगा सकते हैं। प्रातः काल के समय वातावरण में किस रंग की अधिकता होती है? तो वो होती है आपका पीला रंग की। जब प्रातःकाल जब सुबह सुबह देखेंगे तो आपको क्या होता है, हल्का पीलापन होता है ना, तो कौन सा कलर दिखाई देता है आपको? पीलापन कलर का। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इक्यावन नंबर, दूर स्थित पहाड़ी में कौन सा रंग प्रमुखता भरा जाता है? तो दूर स्थित जो पहाड़ी है उसमें कौन सा कलर भरा जाएगा? तो उसमें भरा जाता है कोबाल्ट ब्लू। कौन सा रंग? कोबाल्ट ब्लू रंग, ठीक है, आप याद रखिएगा इसको। देखिए सायंकाल के समय वातावरण में किस रंग की अधिकता होती है? जैसे सुबह के समय आपका पीला रंग होता है और शाम के समय जब सूरज डूबता है तो उस समय देखेंगे तो आपका लालिमा टाइप ज़्यादा दिखाई देती है, तो उसमें लाल कलर होता है। कौन सा कलर? जब सूरज आपका डूबता है तो उस समय लाल कलर, और जब सुबह में सूर्य उगता है तो उस समय आपका क्या होता है, अधिक से अधिक पीलापन दिखाई देता है। अगला देख लीजिए तिरपन नंबर का कि प्राकृतिक दृश्य चित्रण करते समय प्रातः काल को दर्शाने के लिए कैसे रंगों का प्रयोग किया जाता है? तो वो होता है चटकीले रंगों का, ठीक है, सुबह के समय पीला रहता है और शाम के समय में लाल रंग, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए आप, प्राकृतिक दृश्य चित्रण करते समय सायंकाल को दर्शाने के लिए कैसे रंगों का प्रयोग किया जाता है? तो वो होता है आपका धुंधला धुंधला रंग, ठीक है। देखिए प्राकृतिक दृश्य चित्रण करते समय सायंकाल के समय, देखिए सुबह काल का दिखाना है तो आपको चटकीला कलर, और शाम के समय को दिखाना है तो कैसा कलर रहेगा आपका? धुंधला कलर रहेगा। शाम के समय धुंधला और सुबह के समय चटकीला रंग होना चाहिए। अगला देखिए, वह स्थान जहाँ धरती और आकाश मिलते हुए प्रतीत होते हैं कहलाता है। तो जहाँ धरती और आकाश आपस में मिलते हुए दिखते हैं उसे क्या कहते हैं? क्षितिज कहते हैं। क्या कहते हैं? क्षितिज। अगला प्रश्न देखिए, चारकोल क्या है? तो चारकोल एक ग्रेफाइट है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए कि पेस्टल रंग किस प्रकार के होते हैं? तो पेस्टल जो रंग होता है आपका अपारदर्शी होता है, पहले नंबर पर याद रखिए। पे, पेस्टल रंग जो होता है किस प्रकार का होता है? एक अस्थायी कलर होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आप देखिए, प्राचीन भारतीय पद्धति के अनुसार मुख्य अथवा प्रारंभिक रंग कितने होते हैं? तो अभी आपको बताया कि मुख्य रंग पूछे या प्रारंभिक रंग पूछे तीन होता है। लेकिन एक चीज याद रखिएगा, ओस्टवाल्ड के अनुसार मुख्य रंग संख्या पूछे तो चार होता है। ओस्टवाल्ड के अनुसार पूछे कि मुख्य रंगों की संख्या कितनी होती है? चार। और केवल मुख्य रंग पूछे या प्राथमिक रंग पूछे तो उसमें तीन लगाइएगा, ठीक है।
ओस्टवाल्ड के रंग चक्र में कितने रंग होते हैं? तो टोटल आठ रंग होते हैं। तो ओस्टवाल्ड में कुल कितने रंग होते हैं? तो आठ। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। पेपर में देख सकते हैं कितना पूछा गया है। निम्नलिखित में से द्वितीय रंग कौन सा है? तो आपको बताएं हरा हो गया, नारंगी हो गया, या द्वितीय रंग के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। जबकि लाल हुआ, नीला हुआ, पीला हुआ, ये प्राथमिक रंग के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न देखिए कि पेड़ पौधे, फूल पत्तियों, कलियों, फलों के डंठलों आदि वस्तुओं से बने आलेखन क्या कहलाते हैं? तो वो होते हैं प्राकृतिक। देखिए इसे याद कैसे करेंगे, जैसे पेड़ पौधा हुआ, फूल पत्ती हुआ, ये सब क्या होते हैं? प्राकृतिक होते हैं पेड़ पौधा। तो ये क्या हो जाएगा, इसको आप याद रख सकते हैं इस प्रकार से प्राकृतिक। अगला देखिए, हरा रंग नेत्रों पर कौन सा प्रभाव डालता है? तो हरा रंग जो होता है नेत्रों पर ठंडा प्रभाव डालता है। तो इसलिए आप याद रखिएगा कि आपके एक हरा रंग हुआ, एक नीला रंग हुआ, ये दोनों रंग जो होते हैं आपके ठंडा रंग कहलाते हैं, जिसे शीतल रंग भी कहते हैं। अगला देखिए, इंद्रधनुष में टोटल कितने रंग होते हैं? तो इंद्रधनुष जो होता है उसमें आपके आठ सात रंग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए कितना ये प्रश्न पूछा गया है कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं, तो टोटल सात। ओस्टवाल्ड में कुल कितने रंग होते हैं? तो आठ होते हैं। अगला देखिए, लाल रंग में कौन सा रंग मिलाया जाए जिससे वह नारंगी हो जाए? तो देखिए आपको ये पहले ही लिखा चुके हैं कि लाल रंग में कौन सा रंग मिलाए कि नारंगी रंग हो जाए, तो आपको क्या मिलाया जाता है? लाल में यदि पीला मिलाएंगे तो आपको नारंगी रंग मिलेगा। तो लाल और पीला आपका प्राथमिक रंग होते हैं, जबकि हरा और नारंगी द्वितीय रंग होते हैं। अगला देखिए, जल रंग का चित्र बनाने के लिए कौन सा कागज उपयुक्त किया जाता है? तो ये होता है वाटमैन कागज। कौन सा कागज? जल, यहाँ पे शब्द को ध्यान रखिएगा कि जल रंग का चित्र बनाना है तो वहाँ पे वाटमैन कागज का प्रयोग करेंगे। अगला प्रश्न देख लीजिए, निम्न में से कौन सा रंग इंद्रधनुष में नहीं है? तो आप याद रखिएगा, जैसे वाइबग्योर याद किया जाता है ना, वाइबग्योर ये बताए ना, तो वाइबग्योर में आपका कौन सा रंग नहीं आता? तो ये भूरा जो होता है इसमें नहीं आएगा। इसके अलावा जैसे नीला हुआ, नारंगी हुआ, लाल हुआ, इसमें सब आ जाएगा, जैसे violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, ये सब आपका क्या हो जाते हैं कि आपके इंद्रधनुष के रंग होते हैं। जबकि इसमें नहीं पूछा है तो याद रखिएगा भूरा कलर इंद्रधनुष में नहीं आता है, इसको जरूर आप याद रखिएगा, ठीक है। अगला देखिए, यहाँ पे मोनो कलर योजना किसे कहते हैं या मोनोक्रोम पूछता है। देखिए मोनो कलर योजना किसे कहते हैं या मोनोक्रोम क्या होता है? तो ये जो होता है एक रंग योजन होता है। क्या होता है? एक रंग का योजन जो होगा आपका मोनोक्रोम होता है। मोनो मतलब होता है आपका एक, मोनो मतलब क्या होता है? एक, याद रखिएगा। तो एक से आप याद रखते हैं, रख सकते हैं कि एक कलर की योजना जहाँ पे हो वही मोनोक्रोम या मोनो कलर योजना कहलाता है, ठीक है। इस तरह आप पढ़ के याद रख सकते हैं।
देखिए अगला प्रश्न देख लीजिए, उत्तर प्रदेश में राज्य ललित कला अकादमी, इसको जरूर याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स कि ललित कला अकादमी कहाँ पे है, तो ये है आपका लखनऊ में। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है कि ललित कला जो अकादमी है कहाँ पे है, तो लखनऊ में। इस प्रश्न को आप जरूर ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ललित कला अकादमी, ठीक है, लखनऊ में। निम्न में से तटस्थ रंग कौन सा आता है, तो देखिए आपको ये प्रश्न तो कई बार बता चुके हैं, तटस्थ रंगों की संख्या दो, टोटल दो है, जिसमें आपका आता है सफ़ेद और काला। तो यहाँ पे आपको केवल सफ़ेद दिया है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। तटस्थ रंग कौन सा है, सफ़ेद है। मुख्य रंग कौन सा है, तो मुख्य रंग में बताएं कि मुख्य रंगों की संख्या टोटल तीन होता है, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ओस्टवाल्ड के अनुसार पूछे कि मुख्य रंगों की संख्या कितना होता है, तो चार बताइएगा। शीतल रंग कौन सा है, ये प्रश्न आपको कई बार करा चुके हैं। शीतल रंग के अंतर्गत हरा और नीला रंग आता है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए आप कि निम्न में से कौन सा रंग गर्म रंग है, तो गर्म रंग आप सभी को बता चुके हैं कि लाल रंग जो होता है गर्म रंग होता है। अगला प्रश्न यहाँ पे ध्यान दीजिए तिहत्तर नंबर का, जब मनुष्य अपने विचारों एवं भावों को चित्र द्वारा प्रकट करते हैं तो वो कौन सी कला कहलाती है, तो वो होता है चित्रकला। देखिए यहाँ पे चित्र को दिखाना है तो चित्रकला हो जाएगा, ठीक है। नृत्य को दिखाना होगा तो नृत्य कला, और नाटक को दिखाना होगा तो नाट्य कला हो जाएगा। सीधा सीधा मतलब इसका है, चित्र को दिखाना है तो कौन सा कला होगा, चित्रकला होगा। अगला प्रश्न देखिए चौहत्तर नंबर का कि तटस्थ रंग कौन सा है, तभी बताएं कि काला और सफ़ेद जो होता है तटस्थ रंग होता है। तटस्थ रंगों की संख्या टोटल दो होते हैं। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, जिन रंगों में नीला रंग का प्रभाव पाया जाता है वो कौन सा रंग कहलाता है, तो देखिए जिसमें नीला रंग होता है तो कौन सा रंग कहलाएगा, तो ठंडा रंग। क्यों ठंडा रंग कहलाएगा, तभी आपको कई बार बता चुके हैं कि नीला और हरा आपका ठंडा रंग होता है, तो यहाँ ठंडा रंग के बारे में पूछा ठंडा रंग, और गर्म रंग पूछता है तो आप लाल रंग लगाते हैं, ठीक है। अगला देखिए, कौन सा रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है, तो आपको ये प्रश्न कई बार बता चुके हैं। देखिए जल रंग यानी कि वाटर कलर कहते हैं। देखिए इस प्रश्न पे कई छात्रों का कंफ्यूजन था, आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको फिर से बता देते हैं कि जो तैल रंग होता है गूगल में खोजेंगे तो आपको तैल रंग मिलेगा। यहाँ पे आपको किताब के अनुसार जो है जल रंग दिया है, तो आपको इसीलिए बार बार जल रंग बता रहे थे। अगला देखिए प्रश्न आप सतहत्तर नंबर का, फूल और कली के अंदर किस नंबर के ब्रश का प्रयोग करते हैं, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी कि फूल हुआ और कली हुआ कि अंदर किस नंबर के ब्रश का प्रयोग करते हैं, तो करते हैं तीन नंबर के ब्रश का प्रयोग। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही है। इस प्रश्न को भी ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दीजिए आप।
अगला प्रश्न देखिए, छोटी जगह के लिए किस नंबर के ब्रश का प्रयोग करते हैं? यानी छोटी जगह है वहाँ पे आपको जैसे रंग करना है तो कौन से ब्रश का प्रयोग करेंगे? तो एक और दो का। देखिए याद कैसे रखेंगे, छोटा है, छोटा से याद रखिएगा छोटी संख्या, जैसे एक दो, दो तीन, तीन चार और चार पाँच। इसमें याद कैसे रखेंगे, छोटी संख्या क्या है आपका एक दो आपका क्या है, छोटी है, इसलिए छोटी जगह पे करना है तो छोटे संख्या को आप टिक मारिएगा। अगला सवाल देखिए आप कि लाल रंग हुआ, लाल में यदि नीला रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनेगा? तो आपका बैगनी रंग बनता है। तो देखिए ये प्रश्न कितने बार पूछा है, इसीलिए आपको प्रारंभ में लिखवा चुके हैं, उसको एक जगह लिख लीजिए। लाल रंग में यदि नीला रंग आप मिलाते हैं तो आपका बैगनी रंग बनता है। देखिए अगला प्रश्न आप ध्यान दीजिएगा कि पीले रंग में लाल रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है? तो नारंगी बनता है। तो इसको आप करा चुके हैं, आप इन प्रश्नों को देखिए कितना बोर्ड के एग्जाम में पूछा है सभी प्रश्न। द्वितीय रंग कितने होते हैं? तो टोटल तीन होते हैं, आप सभी को बताए हैं। अगला देखिए, पीला रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है? तो पीला का विरोधी रंग हरा होता है। ये प्रश्न आपको कई बार बता रहे हैं कि पीला का विरोधी रंग हरा होता है, ठीक है। रंगों की संगति कितने प्रकार की होती है? तो रंगों की संगति पूछे तो रंगों की संगति आपका छह प्रकार की होती है। अगला देखिए, धानी रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है? तो धानी का विरोधी रंग बैगनी होता है। और पीला का विरोधी क्या होता है? हरा होता है। या हरा का विरोधी क्या होता है? पीला होता है, ठीक है, याद रखिएगा आप। अगला प्रश्न देखिए, कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? या किस नंबर की पेंसिल से खींची गई रेखा गहरी होती है? या इसके अलावा प्रश्न आपसे पूछता है कि किस नंबर की पेंसिल की लाइन डार्क होती है। तो यहाँ पे देखिए आपका जिसमें बी की संख्या सबसे अधिक होगा वो उस पेंसिल के द्वारा सबसे ज़्यादा गहरा रेखा बनता है। तो इस प्रश्न का संख्या ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए टू बी है, इसके द्वारा क्या होगा, सबसे गहरा रेखा बनेगा। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में फोर भी रहता तो आप ऑप्शन में फोर भी लगाते, तब टू भी नहीं लगाते, तब फोर भी लगाते, ठीक है। अगला देखिए प्रश्न, कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा हल्की होती है? जब यहाँ पे देखिए जब हल्का पूछे तो एच वाला लगाइएगा, जिसमें एच की संख्या सबसे अधिक होगा, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जिसमें एच की संख्या सबसे अधिक होगा उसके द्वारा बनाया गया रेखा सबसे हल्की होगी। तो यहाँ पे इस ऑप्शन के अनुसार देखेंगे तो यहाँ पे लगाएंगे टू एच लगाएंगे। यदि ऑप्शन में फोर एच दिया रहता है तो आप क्या लगाते, तब टू एच नहीं लगाते, तब फोर एच लगाते, ठीक है। आपको प्रश्न क्लियर हो गया होगा। अगला प्रश्न देखिए, फूल और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए किस नंबर के ब्रश का प्रयोग करते हैं? दो नंबर के ब्रश का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, छत के केंद्र को अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन उपयुक्त होता है? तो देखिए, जब छत का केंद्र होगा तो केंद्रीय आलेखन हो जाएगा। इस प्रश्न को याद रखिएगा, कई बार ये प्रश्न आपको कराए हैं, अभी या, याद भी हो गया होगा, ठीक है। बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बनावट की दृष्टि से जब आलेखन देखेंगे तो आलेखन चार प्रकार के होते हैं। किस दृष्टि से? बनावट की दृष्टि से देखना है आपको, तो बनावट की दृष्टि से चार प्रकार के आलेखन होते हैं। अगला प्रश्न ध्यान दीजिए, बैगनी रंग किन रंगों के मिश्रण से बनता है? तो लाल और नीला जब आपस में मिलाते हैं तो आपका कौन सा रंग बनता है? बैगनी रंग। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला हो जाएगा। हरा रंग कौन सा है? इसमें से हरा रंग आपको बता चुके हैं कि हरा रंग जो होता है आपका प्राथमिक रंग नहीं होगा। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपका हरा रंग क्या होगा? तो आपका प्राथमिक रंग होता है। देखिए इसके पहले यदि कहीं पे हरा रंग को द्वितीय रंग बोले होंगे तो वहाँ पे आप सही कर लीजिए। हरा रंग जो होता है आपका प्राथमिक रंग, जैसे नीला, पीला और हरा, ठीक है। देखिए सॉरी दोस्तों, यहाँ पे हरा को आप द्वितीय रंग के अंतर्गत रखेंगे, ठीक है, ये सही था आपका ना, ये गलत यहाँ पे ऑप्शन दिया है, इसको सही कर लीजिएगा। हरा आपका द्वितीय रंग के अंतर्गत आता है। प्राथमिक रंग के अंतर्गत तो आपका पीला, नीला और लाल आता है ना, ये होता है, जबकि हरा क्या होता है? द्वितीय रंग के अंतर्गत आपका आता है। अगला देखिए बानवे नंबर का, आसमानी रंग किन रंगों के मिश्रण से बनता है? तो नीला और सफेद आपका क्या बनाता है? आसमानी रंग बनाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, जिन रंगों पर लाल रंग का प्रभाव पाया जाता है उसे कौन सा रंग कहते हैं? तो जिस पर लाल रंग का प्रभाव पाया जाता है उसको गर्म रंग कहते हैं, और जिस पर हरा रंग का प्रभाव पाया जाएगा या नीला रंग का प्रभाव पाया जाएगा वह ठंडा रंग कहलाता है, ठीक है। इस प्रकार से भी प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। तटस्थ रंग कितने होते हैं? तो तटस्थ रंगों की संख्या दो होता है। आपको काला और सफेद बताएं कि तटस्थ रंग कहलाते हैं। प्रिज्म में कुल कितने रंग पाए जाते हैं? तो प्रिज्म में टोटल सात रंग पाए जाते हैं। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपका प्रिज्म के अलावा पूछता आपसे पूछ दे प्रश्न कि कौन सा प्रश्न पूछे, इंद्रधनुष में कितने रंग पाए जाते हैं? तो सात रंग। इसके अलावा आपसे पूछते हैं कि ओस्टवाल्ड रंग में कितने रंग है? तो आप बताइएगा सात रंग, ठीक है। तीन प्रारंभिक रंगों के चार्ट के अनुसार पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है? तो पीला का आपको बार बार बताते चले आ रहे हैं कि तीन प्रारंभिक रंगों के चार्ट के अनुसार कहा है पीले रंग का विरोधी रंग, यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका? नारंगी हो जाएगा, ठीक है। इस प्रश्न के अनुसार यहाँ पे ऑप्शन ये वाला सही होगा। अगला देखिए, पृष्ठभूमि के लिए किस नंबर के ब्रश का प्रयोग करना चाहिए? तो देखिए पृष्ठभूमि को आपको ब्रश का प्रयोग करना है तो जो संख्या सबसे अधिक होगा उसी का प्रयोग यहाँ पे करना है, तो सात आठ नौ का। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप, जो किसी वस्तु के समस्त धरातल को सजाने के लिए बनाए जाते हैं कहलाते हैं। तो देखिए धरातल को सजाना है तो धरातल से आप धरातल के आलेखन, केंद्र का करना है तो केंद्रीय आलेखन, ठीक है। तो इस प्रकार से आप प्रश्नों को याद रख सकते हैं। अगला देखिए, निम्नलिखित में से द्वितीय रंग कौन सा है? तो देखिए नीला, पीला और लाल ये प्राथमिक रंग के अंतर्गत आते हैं, जबकि नारंगी हो गया, हरा हो गया, ये प्राथमिक नहीं द्वितीय रंग के अंतर्गत आते हैं। यहाँ पे प्रश्न देखिए अगला कि अजंता की गुफाओं की पेंटिंग किस प्रकार की है, तो इस प्रश्न को भी आप याद रखिए। अजंता की जो गुफाओं की जो पेंटिंग होते हैं बौद्ध काल के कहलाते हैं। तो इस प्रकार के जो प्रश्न है आप इन प्रश्नों को जरूर ध्यान रखिए। अजंता की गुफाओं की पेंटिंग किस काल की है, तो बौद्ध काल की है, ठीक है। इन प्रश्नों को जितने भी प्रश्न बता रहे हैं सिर्फ एक बार फास्ट मोड में करके बस प्रश्न को देख के आप पेपर देने चले जाइए, सभी प्रश्न आप करके आएंगे, ठीक है। देखिए चित्रकला से संबंधित कौन सा ग्रंथ धार्मिक है, तो ये है आपका चित्रकला से संबंधित पूछे तब बताइएगा, मेघदूत को बताइएगा, ठीक है। ये नहीं कि रामायण रामायण लगा के चले आइएगा, नहीं। चित्रकला से संबंधित जो आपका ग्रंथ माना जाएगा धार्मिक तो वो होता है मेघदूत। समानांतर रेखा किसे कहते हैं, तो आप सभी को यह पता है कि जब दो रेखा एक दूसरे को कहीं प्रतिच्छेद नहीं करता है तो उसे समांतर रेखा कहते हैं। देखिए यहाँ पे दो सीधी रेखाएं आपस में न मिले तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सबसे महीन ब्रश निम्न में से कौन सा है, तो सबसे महीन ब्रश आपका ये छः नंबर का ब्रश है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए, रेखा किसे कहते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे महीन ब्रश कौन सा होगा, थोड़ा सा इस पे कंफ्यूजन है, आप इस प्रश्न को देख लीजिएगा। मेरे हिसाब से तो आपका एक नंबर का ब्रश होना चाहिए, जो जितने आपकी संख्या में कम होगा उस वह ब्रश सबसे महीन होता है, ठीक है। और यहाँ पे सबसे महीन पूछा है तो इसके अकॉर्डिंग तो बी वाला होना चाहिए, ठीक है। अगला देखिए रेखा किसे कहते हैं, तो दो बिंदु के बीच की दूरी क्या कहलाती है, रेखा कहलाती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आप, बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाया जाता है, तो वो होता है आपका बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाया जाता है, तो ये होता है पेस्टल कलर, ठीक है। ये पेस्टल कलर लगाइएगा, यहाँ पे तेल रंग नहीं होगा। बिना ब्रश की सहायता से कौन सा रंग लगाया जाता है, तो होता है पेस्टल कलर, ठीक है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आप 106 नंबर का कि निम्न में से सबसे अधिक मोटा ब्रश कौन सा है, तो मोटा जब आपका कहेगा ये यहाँ पे आप लोग बताइएगा, मेरे अनुसार तो यहाँ पे आपका छः नंबर का होना चाहिए, जितनी संख्या अधिक होती है वो उतने मोटा ब्रश होता है, ठीक है। तो आप लोग कमेंट में लिख के बताइएगा कौन सा सही होगा, मेरे अनुसार तो ये वाला है, ठीक है। यहाँ पे तो दिया है एक नंबर, लेकिन जितनी संख्या अधिक होता है वो उतना ही मोटा ब्रश होता है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि सूर्योदय के समय क्षितिज का रंग कैसा होता है, तो ये होता है देखिए सूर्योदय जब होता है तो उस समय क्षितिज जब होता है तो उस समय रंग कैसा आपको दिखाई देता है, तो लाल। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है आपका। यहाँ पे देखिए कौन सा आकार आलेखन के लिए उपयुक्त नहीं है, तो ये होता है आपका कोण। कोण से कोई भी आपका आलेखन नहीं बनता है, जबकि वर्ग, वृत्त और त्रिभुज में आपके आलेखन बनते हैं।
देखिए यहाँ पे वर्ण का अर्थ क्या होता है, तो वर्ण का अर्थ सीधा सीधा रंग होता है। चित्रकला में वर्ण का मतलब होता है रंग, ठीक है, तो आप याद रखिएगा रंग होता है। अगला देखिए आपका कि ओस्टवाल्ड संबंधित है, तो ओस्टवाल्ड जो है आप किससे संबंधित है, तो ओस्टवाल्ड की टोटल संख्या आठ है और ओस्टवाल्ड जो संबंधित है आपके रंगों की संख्या से संबंधित है, तो इसमें सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। भारत में राष्ट्रीय ध्वज टोटल कितने हैं, तो बहुवर्णीय होते हैं। भारत का राष्ट्रीय ध्वज क्या होता है, बहुवर्णीय, यानी बहुत से रंग उसमें होते हैं, ठीक है। एक वर्णीय, वर्णहीन या बहुवर्णीय, तो आप बहुवर्णीय ऑप्शन सही लगाइएगा, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न 112 नंबर का देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा लयात्मक रेखा है, तो सरल रेखा को क्या कहते हैं, लयात्मक रेखा कहते हैं। अगला प्रश्न, किनारी डिजाइन का प्रयोग किया जाता है, तो किनारी डिजाइन जो प्रयोग होता है आपका साड़ी के किनारी बनाने के लिए। अब याद कैसे रखेंगे, किनारी से आप किनारी याद रखिएगा, साड़ी के किनारी केंद्र बनाना है, चाहे फर्श का केंद्र हो चाहे छत का केंद्र हो, तो केंद्रीय आलेखन प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रश्नों को याद रखिएगा। एकाकी रंग संगति में कितने रंगों का प्रयोग करते हैं, तो देखिए एकाकी मतलब एक होता है, तो एकाकी मतलब एक मतलब एक रंगों का प्रयोग करते हैं। अगला देखिए, नीला रंग नेत्रों पर कौन सा प्रभाव डालता है, तो आपको बार बार बताएं, चाहे नीला रंग चाहे हरा रंग, आपके नेत्रों पर जो प्रभाव डालेगा ठंडा रंग या शीतल रंग प्रभाव डालता है। इसके अलावा आपके नेत्रों पर गर्म रंग पूछे तो आपका कौन सा होता है, लाल रंग याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे अगले प्रश्नों को देखिए आप, लाल और हरा को जब देखिए लाल और हरा रंग है, यानी कि लाल रंग हुआ और हरा रंग, तो लाल रंग और हरा रंग कैसा रंग होता है, तो एक दूसरे के विरोधी रंग होते हैं। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। लाल का विरोधी हरा या हरा का विरोधी लाल क्यों होता है, देखिए लाल क्या होता है, गर्म रंग होता है, हरा क्यों, हरा जो होता है एक ठंडा रंग के अंतर्गत आता है, तो इसलिए एक दूसरे के विरोधी रंग कहलाते हैं। लाल में सफ़ेद रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है, तो आप याद रखिएगा लाल में यदि सफ़ेद रंग मिलाते हैं तो आपको गुलाबी रंग बनता है। अगला प्रश्न देखिए कि हरा और नारंगी बैंगनी निम्नलिखित में से वर्गीकरण में कहाँ स्थित है, तो देखिए हरा हुआ, नारंगी हुआ और बैंगनी, ये तीनों जो होता है द्वितीय रंग के अंतर्गत आते हैं, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, क्या सरल रेखा लयात्मक है, तो हाँ, जो सरल रेखा होता है एक लयात्मक रेखा होता है, जो आपको अभी ऊपर वाले प्रश्न को कराए हैं कि लयात्मक रेखा होती है, तो लयात्मक जो रेखा होती है एक सरल रेखा कहलाती है। अगला प्रश्न देखिए 120 नंबर का कि सूर्य की रश्मियाँ कितने रंगों में पाया जाता है, तो सूर्य की जो रश्मियाँ होती है उसमें टोटल सात रंग पाए जाते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप कि लाल और हरा रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनता है, तो लाल को और हरा को आपस में मिलाएंगे तो पीला रंग बनता है। लाल और हरा एक दूसरे के विरोधी रंग भी कहलाते हैं।
अगला प्रश्न देखिए, रंग माध्यम में सबसे अधिक पारदर्शी रंग कौन सा होता है? तो वाटर कलर। ये बार बार आप लोगों को प्रश्न बता रहे थे कि रंग माध्यम में सबसे अधिक पारदर्शी रंग जो होता है वाटर कलर होता है। तटस्थ रंग युग्म कौन सा होता है? तो तटस्थ युग्म रंग काला और सफ़ेद जो होता है तटस्थ युग्म रंग, रंग में होता है, रंग होता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। फर्श के मध्य भाग हेतु कौन सा आलेखन सर्वाधिक उपयुक्त होता है? तो वृत्ताकार होता है। फर्श जो होता है आपके घर में जो फर्श होगा, देखिए बीच में जब कोई भी आपका आलेखन बनाया होता है तो वृत्त के आकार में बनाया जाता है, जिससे वह सुंदर लगता है। ठीक है, अगला प्रश्न देख लीजिए आप, सलेटी रंग किन रंगों के मिश्रण से बनता है? सलेटी रंग याद रखिएगा काला और सफ़ेद से आपका सलेटी रंग बनता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आप, कपड़े पर रंगाई हेतु कौन सा रंग सर्वाधिक उपयुक्त होता है? तो वो होता है आपका एक्रिलिक एक्रिलिक रंग। तो इसे भी साथ में याद रखिएगा, कपड़े पर रंगाई हेतु कौन सा रंग सर्वाधिक उपयुक्त है? तो वो है एक्रिलिक रंग। अगला देखिए, प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन से है? तो प्राथमिक और मुख्य रंग जो होता है हरा, अरे लाल, नीला, पीला होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आप ध्यान से देखिए, आंखों में जो तंतु रंग का अनुभव करता है उनका उनका नाम क्या है? तो जो रंगों का अनुभव जो आंख करता है तो उसमें क्या होता है? प्यूपिल्स होता है, मतलब पुतली जो होता है रंगों का अनुभव करता है। जैसे आंख में जब प्रकाश प्रवेश करता है तो वहाँ पे रंग का प्रभाव को कौन देखता है? तो वो होता है पुतली। ठीक है, अगला प्रश्न आप देख लीजिए, आलेखन कितने प्रकार के होते हैं? तो आप याद रखिएगा आलेखन चार प्रकार के होते हैं। तो आलेखन कितने प्रकार के हैं? तो चार प्रकार के हैं। अगला प्रश्न और लास्ट प्रश्न आपका है कि भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प आपका कमल है। पहला प्रश्न आपका है कि प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन सा होता है? आपका पहला प्रश्न यही है और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है कि प्राथमिक रंग अथवा मुख्य रंगों की टोटल संख्या देखिए तीन होता है। इसको याद रखिएगा, इन तीन रंगों की संख्या को देखिए, लाल होता है, ठीक है, लाल होगा, इसके बाद नीला होगा और पीला होगा। इस रंग को आप याद रखिए, यानी कि लाल, नीला, पीला। ठीक है, तो ये आपके प्राथमिक रंग के अंतर्गत आ जाते हैं। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। ठीक है, देखिए इसको याद कैसे रखेंगे तो आपको ट्रिक बता देते हैं। प्राथमिक रंग की याद करने का जो ट्रिक होता है पा नी ला, पा नीला, तो आप इसे पा नीला याद कर सकते हैं ट्रिक से। देखिए पा से हो जाएगा आपका पीला याद रखिएगा, ना नी से नीला याद रखिए, ला से लाल याद रखिएगा। जो ट्रिक आपका बन गया पानी ला, तो ये प्राथमिक रंग हो जाते हैं आपके।
देखिए आपका अगला प्रश्न जो है कि गर्म रंग कौन सा है, तो यहाँ पे ऑप्शन दिया लाल, नीला, हरा और धानी। तो गर्म रंग की जिस जो गर्म रंग होता है उसे क्या कहते हैं, लाल रंग जो होता है गर्म रंग होता है। इसके साथ में आप प्रश्न आपको बता देते हैं कि ठंडा रंग याद रखिएगा, ठंडा, तो ठंडा रंग के अंतर्गत आपका एक हरा आ जाता है, एक नीला आ जाता है, ठीक है। तो ये दोनों रंग जो होते हैं हरा और नीला आपके क्या होता है, ठंडा रंग के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो ला गर्म रंग लाल याद रखिएगा, ठंडा रंग हरा और नीला है। अगला देखिए तीसरा नंबर, मुख्य रंग कितने होते हैं, तो अभी आपको बताएं मुख्य रंगों की संख्या टोटल तीन है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए चौथा नंबर का, निम्नलिखित में से द्वितीय रंग कौन सा है। देखिए अभी आपको बताएंगे कि लाल, पीला और नीला ये क्या है, आपके प्राथमिक रंग के हैं। तो इसमें आपका जो शेष एक रंग बच रहा है ये द्वितीय रंग हो जाएगा। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि द्वितीय रंग कौन सा है, तो नारंगी है। अब यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा कि द्वितीय रंगों की टोटल संख्या कितना होता है, तो द्वितीय रंगों की संख्या टोटल तीन होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप पांचवा नंबर का कि तटस्थ रंग युग्म कौन सा होता है। तो तटस्थ रंग युग्म जो होता है काला और जो सफ़ेद होता है तटस्थ रंग युग्म कहलाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए छठा नंबर का क्वेश्चन कि ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं। तो ओस्टवाल्ड चक्र जो होता है उसमें टोटल आठ रंग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। इसके साथ में आप याद रखिएगा कि आपसे बार बार ये प्रश्न पूछता है कि सात रंग किसमें होता है, तो ये होता है आपका इंद्रधनुष में। किसमें होता है? इंद्रधनुष जो होता है उसमें कितने रंग होते हैं, तो सात रंग। ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं, तो आठ रंग होते हैं। अगला देखिए सातवां नंबर, सातवां नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सा पारदर्शी रंग है। आपको पारदर्शी रंग बताना है। देखिए पारदर्शी रंग जो होता है आपका वाटर कलर होता है, जिसे क्या कहते हैं, जल रंग भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? जल रंग भी कहते हैं। जिसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पारदर्शी जो रंग है कौन सा है, तो आपका वाटर कलर। वाटर कलर को क्या कहते हैं, जल रंग भी कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए आप आठवां नंबर का कि सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है। तो सफ़ेद का आप सभी को पता है कि सफ़ेद का विरोधी कौन सा रंग होता है, तो काला होता है। क्या होता है आपका? सफ़ेद का जो विरोधी रंग होता है काला होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, याद रखिएगा आप। अगला प्रश्न देखिए नौ नंबर का कि लाल में यदि पीला रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनता है। तो देखिए आपको बताते हैं यहाँ पे, देखिए लाल प्लस पीला, यदि लाल और पीला आपस में मिलाया जाता है तो आपका बनता है कौन सा रंग, नारंगी रंग बनता है। कौन सा? नारंगी रंग। तो लाल और पीला को मिलाने से कौन सा रंग बना आपका, नारंगी रंग। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही है, इसे आप याद रखिएगा कि लाल और पीला को मिलाने से आपका नारंगी रंग बनता है।
देखिए दस नंबर का आप निम्न में से कौन सा शीतल रंग है? तो देखिए शीतल रंग या ठंडा रंग अभी आपको बताए हैं कि शीतल रंग कहे या ठंडा रंग कहे तो कौन सा रंग होता है? तो आपका हरा होता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। इसके साथ में आपको क्या बताएँ, लाल के बारे में बताएँ कि लाल रंग के बारे में बताएँ कि गर्म रंग होता है। तो शीतल रंग कौन सा है? हरा है। और लाल रंग क्या है? गर्म रंग है, ठीक है। और लाल और पीला को आपस में भी मिलाएंगे तो कौन सा रंग बनेगा? तो आपका नारंगी रंग बनता है, ठीक है। और नारंगी रंग कौन सा होता है? ये नारंगी रंग द्वितीय रंग होता है। सभी प्रश्नों का आप यहाँ पर क्लियर कीजिए कि नारंगी रंग कौन सा है, तो नारंगी रंग जो होता है द्वितीय रंग होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए ग्यारह नंबर का, द्वितीय रंग कितने होते हैं? तो अभी आपको बताएं द्वितीय रंगों की संख्या तीन होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए बारह नंबर का कि पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है? पीले का विरोधी रंग आपको बताना है कि पीला का विरोधी क्या होता है। तो पीले का विरोधी रंग आप याद रखिएगा कि नीला होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, पीला का विरोधी नीला। इसके साथ में आप याद रखिएगा सफ़ेद का विरोधी क्या होता है? तभी आपको बताएं कि सफ़ेद का विरोधी काला होता है। और हरा रंग कैसा रंग है? तो हरा रंग एक ठंडा रंग है, आपको बताए हैं, ठीक है। सभी प्रश्नों को आप क्लियर करते चलिए। अगला प्रश्न देखिए, कला शब्द निम्न में से किस भाषा का है? तो कला जो शब्द है आपका संस्कृति भाषा का शब्द है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। कला शब्द जो होता है संस्कृति भाषा का शब्द होता है। अगला देखिए चौदह नंबर का कि निम्न में से किस पेंसिल से खींची गई रेखाएं लाइन जो होती है हल्की बनती है ना, तो किस पेंसिल से खींचा गया जो लाइन होता है हल्का बनता है, तो उसे याद रखिएगा कि जितना हार्ड होता है, है उतनी हल्की रेखाएं बनती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, टू एच होगा। एच का मतलब होता है हार्ड, ठीक है। ये जितनी संख्या अधिक से अधिक होगा उतने उस पेंसिल से खींची गई रेखाएं क्या होती है आपकी हल्की होती है। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा। अगला देखिए पंद्रह नंबर का कि कमरे की छत हेतु कौन सा आलेखन उपयुक्त किया जाता है। इस प्रश्न को याद रखिएगा कि कमरे की जो छत होता है उसमें आपका जो आलेखन यूज होता है वो होता है केंद्रीय आलेखन। इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आप याद रखिएगा कि केंद्रीय आलेखन का जो प्रयोग होता है कमरे की छत हेतु किया जाता है। अगला देखिए सोलह नंबर का कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं। तो अभी आपको बताया था कि इंद्रधनुष में टोटल सात रंग होते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही होगा। अगला देखिए सत्रह नंबर का कि फर्श के मध्य भाग हेतु कौन सा आलेखन सर्वाधिक उपयुक्त उपयुक्त होता है। देखिए आपके घर में जो फर्श होता है, फर्श पे देखे होंगे जब आपका कोई आकृति बनाया जाता है तो किस आकार में बनाया जाता है, तो वृत्त के आकार में बनाया जाता है। किस आकार में बनता है देखे होंगे आप घर में जो फर्श होता है उस पर कोई आप आकृति बनाया जाता है तो वृत्त के आकार में बनाया जाता है। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि फर्श के मध्य भाग हेतु कौन सा आलेखन उपयुक्त सर्वाधिक उपयुक्त है, तो क्या कौन सा है, तो वृत्ताकार है, ठीक है।
अगला देखिए अट्ठारह नंबर का कि कपड़े पर रंगाई या पेंटिंग हेतु कौन सा रंग सर्वाधिक उपयुक्त होता है ना। तो कपड़े पर रंग जो चढ़ाया जाता है तो वो कौन सा रंग सर्वाधिक उपयुक्त होता है, तो वो होता है आपका एक्रिलिक रंग। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, एक्रिलिक रंग, ठीक है। अगला देखिए उन्नीस नंबर का कि सलेटी रंग किन रंगों का मिश्रण होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि जो सलेटी रंग होता है यह किन दो रंगों का मिश्रण होता है। तो सलेटी जो रंग होता है काला और सफ़ेद का मिश्रण होता है। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसके साथ में याद रखिएगा काला का विरोधी रंग सफ़ेद या सफ़ेद का विरोधी रंग काला होता है, ठीक है। ये भी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम बहुत पूछा जाता है। अगला देखिए बीस नंबर का, निम्न में से किस पेंसिल से खींची गई लाइन गहरी होती है। देखिए गहरी लाइन जब खींचना होगा तो कौन सी पेंसिल प्रयोग करेंगे, तो आप प्रयोग कीजिएगा H B. H B pencil से आपकी गहरी लाइन खींची जाती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ आपका आलेखन कला से संबंधित जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपको बताएं, इन सभी प्रश्नों को आप याद कर लीजिएगा। देखिए इसके अलावा आपको अथवा में देता है, अथवा में जो देता है तो आप चाहे पहले वाला प्रश्न जो कराएं उसको कीजिएगा या प्राविधिक कला वाला जो है प्रश्न ये आ रहा है तो इस प्रश्न को कर सकते हैं। चलिए सभी प्रश्नों को आप सभी को बता देते हैं। देखिए पहला प्रश्न क्या है कि किसी त्रिभुज के क्षेत्रफल का सही सूत्र होता है। त्रिभुज के क्षेत्रफल का सही सूत्र क्या होता है, एक बटा के दो आधार गुणे ऊंचाई होता है। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए दूसरा नंबर का कि किसी आयत की दो संलग्न भुजाओं के मध्य कोण होता है, ठीक है। देखिए आयत बना लीजिए इस तरह, आयत की दो संलग्न भुजा, जैसे एक भुजा ये है और एक भुजा ये, इन दोनों के बीच कितने अंश का कोण बनता है, तो नब्बे अंश का हमेशा बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला तीसरा नंबर का देखिए, त्रिज्या आर वाले वृत्त का व्यास होता है। तो आप सभी को पता है कि व्यास जो होता है त्रिज्या का क्या होता है, दुगुना होता है। त्रिज्या का क्या होता है, दुगुना, ये सभी आपको तो पता होगा। दो गुणे त्रिज्या कितना दिया, आर दिया है, तो कुल मिला क्या हो जाएगा, टू आर हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए चौथा नंबर का कि एक किलोमीटर में कितने हेक्टोमीटर होता है। आपको बताना है कि जो एक किलोमीटर होता है उसमें कितने हेक्टोमीटर होता है। तो एक किलोमीटर में जो हेक्टोमीटर की जो संख्या होती है वो दस होता है। तो कितना होता है, तो एक किलोमीटर में कितने हेक्टोमीटर होता है, तो दस हेक्टोमीटर होता है। तो एक किलोमीटर में आप याद रखिएगा कि दस हेक्टोमीटर होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए पांचवा नंबर का देखिए कि एक डेकामीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं ना, यानी एक डेकामीटर जो होता है उसमें कितने डेसीमीटर होते हैं। तो आप याद रखिएगा कि एक डेकामीटर में सौ डेसीमीटर होते हैं। इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा।
अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा बृहत कोण नहीं है? देखिए बृहत कोण का मतलब होता है कि 180 अंश से जो बड़ा कोण होता है, 180 अंश से बड़ा कोण जो होता है उसे हम क्या कहते हैं, बृहत कोण कहते हैं। तो देखिए 180 अंश से बड़ा 200 अंश है, 270 है, 250 है। यहाँ पे पूछा है नहीं है, तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा कि बृहत कोण जो होता है 180 अंश वाला नहीं है। 180 अंश का जो कोण होता है इसे ऋजुरेखीय कोण बोलते हैं। कौन सा कोण बोलते हैं, ऋजुरेखीय कोण। इसे क्या बोला जाता है, 180 अंश को ऋजुरेखीय कोण बोला जाता है। अगला प्रश्न देखिए सातवां नंबर का, कि किसी वृत्त के केंद्र सबसे बड़े जीवा को बांटता है। देखिए जैसे ये आपका क्या है, वृत्त है, ये इसका केंद्र है, इसकी सबसे बड़ी जीवा क्या होती है, व्यास होता है, तो इसको कितने बराबर भाग में बांटता है, दो समान बराबर भागों में बांटता है। ये और ये दोनों भाग आपस में बराबर होता है, तो दो समान भागों में ये बांटता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए आठवां नंबर का, कि वृत्त के बाहरी किसी बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु पर वृत्त की त्रिज्या के साथ कितना कोण बनाता है। देखिए ये आपको कई बार बताएं, ये वृत्त होता है, ये आपका केंद्र हुआ, ये आपका क्या हो गया, त्रिज्या हो गया, और यहाँ से एक स्पर्श रेखा खींचा जा रहा है, तो यहाँ पे कितने अंश का कोण बनता है, हमेशा सदैव नब्बे अंश का कोण बनता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए नौ नंबर का, कि किसी त्रिभुज के बहिष्कोणों का योग होता है। तो देखिए यहाँ पे याद रखिएगा जो बहिष्कोण होता है किसी त्रिभुज का, जैसे आपका ये त्रिभुज होता है, ध्यान दीजिएगा, त्रिभुज का मतलब जब इस रेखा को आगे बढ़ाएंगे तो ये बहिष्कोण होता है, इसी तरह इसको बढ़ाएंगे तो ये बहिष्कोण हो जाएगा, और इसी तरह इसको बढ़ाएंगे तो ये बहिष्कोण, इसका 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 योग कितना होता है, तो आप याद रखिएगा कि बहिष्कोणों का योग 360 अंश होता है। 360 अंश को में कह रहा है कि कितने समकोण होते हैं, तो कितने समकोण होते हैं, तो इसमें 360 में आप 90 का भाग दे दीजिएगा। देखिए जीरो से जीरो, नौ चौका छत्तीस, कितने समकोण हुए, चार। समकोण का मतलब होता है नब्बे अंश, तो इसमें कितने समकोण आ रहे हैं, चार। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि किसी त्रिभुज के बहिष्कोण का योग चार समकोण के बराबर होता है। अगला देखिए प्रश्न दसवां नंबर का, सात सेंटीमीटर त्रिज्या के किसी वृत्त का क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में होगा। देखिए आप यहाँ पे क्षेत्रफल पूछा है वृत्त का, तो वृत्त का क्षेत्रफल का फार्मूला पाई आर स्क्वायर होता है। यहाँ पाई रखिए, आर के जगह कितना दिया है सात, सात का स्क्वायर, इसका मतलब क्या हुआ पाई गुणे सात गुणे सात, यानी देखिए पाई गुणे सात गुणे सात कहाँ पे दिया था, देखिए सात गुणे सात गुणे पाई, बी वाला ऑप्शन सही है, यानी सात गुणे सात पाई। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए ग्यारह नंबर का, यदि किसी वर्ग की भुजा की लंबाई यक्स हो तो विकर्ण होगा। देखिए ये आपका क्या है, वर्ग है, वर्ग के चारों भुजाएं बराबर होता है, ये होता है विकर्ण। इसकी भुजा ये यक्स है, यक्स है, तो ये आप क्या निकाल सकते हैं, पाइथागोरस प्रमेय से निकाल सकते हैं। ये कितना होता है आपका, करड़ी में दो यक्स। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप पाइथागोरस प्रमेय से निकाल लीजिएगा इसको, ठीक है।
अब देखिए अगला कि निम्न कोणों में से कौन सी अधिक कोण है। अधिक कोण का मतलब क्या होता है, वह कोण जिसका मान 90 अंश से बड़ा हो, ठीक है, 90 अंश से बड़ा हो लेकिन 180 अंश से छोटा हो, ठीक है, या 90 अंश से बड़ा 180 अंश से छोटा जो कोण होता है उसे बोलते हैं अधिक कोण। तो इसमें देखिए 90 अंश से बड़ा क्या है, तो देखिए 90 अंश से छोटा तो ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा। 302 देखेंगे तो 180 अंश से बड़ा है तो ये भी नहीं होगा। कौन सा होगा, सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए 13 नंबर का कि एक किलोमीटर एक मीटर का कौन सा भाग होता है। तो देखिए एक मिलीमीटर जो होता है एक मीटर का कौन सा भाग होता है, तो आपको देखिए बता देते हैं कि एक मीटर बराबर जो होता है दस माइनस तीन मिलीमीटर होता है, दस माइनस तीन मिलीमीटर, ठीक है। इस तरह देखिए दस माइनस तीन, अब इसको पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक बटा के ये दस माइनस तीन इधर आ जाएगा। मतलब सीधा सीधा समझिए कि दस माइनस तीन मिलीमीटर है तो यहाँ पे मिलीमीटर को पूछ रहा है कि मीटर के रूप में कितने के बराबर भाग होता है, तो कितना दस पे तीन का मतलब हज़ार होता है, तो कितने भाग के बराबर होगा, एक हजारवां भाग के बराबर होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए, किसी चतुर्भुज के सभी आंतरिक कोणों का योग होता है, ठीक है, तो चतुर्भुज के सभी आंतरिक कोणों का योग कितना होता है, 360 अंश। और कितने समकोण में बटा होता है, तभी बताएं कि चार समकोण के बराबर होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए, एक ही आधार और समान ऊंचाई पर बने त्रिभुज और आयत के क्षेत्रफल में सही अनुपात होता है। यानी कि कहने का मतलब है कि ये आपका क्या है, एक आयत है और इसी आधार पर ये आपका क्या बना है, त्रिभुज बना है। जो त्रिभुज होता है इसका क्षेत्रफल जो होता है आपके आयत का क्षेत्रफल का दुगुना होता है। इसका मतलब हुआ कि त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है और आयत का क्षेत्रफल का अनुपात कितना होता है, एक अनुपात दो, यानी एक भाग आपका त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा तो दो भाग आप किसका होगा, आयत का क्षेत्रफल होगा। इसे अनुपात में लिखेंगे, एक अनुपात दो लिखेंगे। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए सोलह नंबर का कि निम्न आकृतियों में से कौन सा चतुर्भुज नहीं है, यानी समचतुर्भुज आपको बताना है। समचतुर्भुज का मतलब होता है कि जिसकी चारों भुजाएं आपस में बराबर होती है। ऑप्शन देखिए ए ए ए मतलब चारों भुजाएं बराबर है तो इसका मतलब ये समचतुर्भुज है। बी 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 सभी भुजाएं बराबर है तो ये भी समचतुर्भुज है। यहाँ पे देखिए सी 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 सभी भुजाएं बराबर है, लेकिन यहाँ पे देखिए वाई वाई दिया, यक्स यक्स मतलब अलग अलग दे दिया, इसका मतलब ये क्या है आपका आयत है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि समचतुर्भुज नहीं है, तो समचतुर्भुज आपका बी वाला ऑप्शन जो है ये समचतुर्भुज नहीं है।
अगला देखिए सत्रह नंबर का कि निम्न आकृतियों में से कौन सी रेखा अ ब का लंब समद्विभाजक है। लंब समद्विभाजक का मतलब होता है उसे दो बराबर भाग में बांटे। देखिए एक अनुपात तीन में बांट रहा है तो ये तो होगा नहीं, दो अनुपात एक में बांट रहा है जबकि दो अनुपात तीन में, तो ये भी नहीं होगा। ये बराबर बराबर भाग में कहाँ बांट रहा है, एक अनुपात एक मतलब बराबर भाग में बांट रहा है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का कि निम्न में से कौन सा आकार या गति वृत्तकार नहीं है, वृत्त के आकार में या नहीं, आपको ये बताना है। जैसे गतिमान विद्युत पंखा, जब आपके घर में पंखा घूमता है तो एक वृत्त के आकार में घूमता है। साइकिल का पहिया घूमेगा तो वृत्त के आकार में घूमता है। काला नेत्र गोलक जो होता है ये भी वृत्त के आकार में होता है। लेकिन नल से गिरता हुआ पानी क्या वृत्त के रूप में होता है? नहीं। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए उन्नीस नंबर का कि एक हेक्टोमीटर में कितने मीटर होते हैं, यानी आपको एक हेक्टोमीटर में बताना है कि कितने मीटर होते हैं, ठीक है। तो एक हेक्टोमीटर में याद रखिएगा आपका मीटर पूछे तो सौ मीटर के बराबर होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए बीस नंबर का कि किसी घड़ी में छोटी सुई पाँच पर हो और बड़ी सुई बारह पर हो तो इन दोनों सुइयों के बीच बनने वाले कोण कौन सा होगा। जैसे देखिए ये आपका क्या है, घड़ी मान लीजिए, ठीक है, यहाँ पे आपका बारह है, यहाँ पे छः है, मान लीजिए ये बारह है, ये छः है, यहाँ पे तीन, यहाँ पे नौ, ठीक है, यहाँ पे एक हो जाएगा, यहाँ पे दो, और यहाँ पे मान लीजिए आपका कितना हो जाएगा चार, और यहाँ पे पाँच। तो देखिए आपको छोटी वाली सुई कह रहा है कहाँ पे हो, पाँच पे, और बड़ी वाली सुई को कह रहा है बारह पे। तो ये पूछ रहा है कितने अंश का कोण बनेगा। ये देख लीजिए आपका यहाँ से मिलाएंगे तो ये तो पूरे नब्बे अंश का हो जाएगा, और नब्बे अंश से क्या हो रहा है, ये अधिक हो रहा है। तो नब्बे अंश से जो अधिक हो लेकिन एक सौ अस्सी अंश से छोटा हो तो कौन सा कोण कहलाता है। तो अभी आपको बताया है कि उस कोण को अधिक कोण कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है।